साथियो नमस्कार आज मैं आपको fruit fly trap के बारे में बताऊंगा मैंने मेरे पिछले वीडियो में आपको खाली बोतल से fruit fly trap कैसे बनाते हैं वो बताया था जो साथी उतना मेनत नहीं कर पाएं और बना नहीं पाएं तो उनके लिए बाजार में यह जो fruit fly trap मिल जाएंगी या online भी मगवा सकते हैं इसमें जो यह एक cup आता है और एक यह ढकन है इसके उपर यह जो ढकन लगता है और इसमें cup में तीन छेद होते हैं एक दो तीन और एक छेद छोटा छिदर होता है यहां इसके पैंदे में और शाथ में एक यह चिपकू यह जो इसमें एक टिकिया आती है यह जो इस तरह की जो टिकिया है और इसमें एक छेद होता है तो इस छिदर में इसको इस तरह का wire होता है यह जो wire और शाथ में आता है यह भी यह wire इसमें बांदेते हैं और इसके अंदर जो इसके पैंदे में छेद है उसमें हम ये वायर डाल देते हैं इसको सीधा करके इसमें हमने परवेश करवाना है ये डल गया अब और ये इसको हम ये ढकन इसका लगा देंगे इस तरह हैं तो ये हमारा fruit ply trap बनकर तयार हो गया है अभी जो इस टिकिया के अंदर इस तरह की smell आती है जो ये फल मक्षी हैं उनको आकरशित करता है और ये मक्षियां इसकी जो smell है इसमेल से जो मक्षियां हैं इसके अंदर परवेश कर जाएंगी चिद्रों के माद्यम से और जो यही पर इसके अंदर ही गिर कर ये समाप्त हो जाएंगी जैसे मैंने ये कल ही जो fruit ply trap को मैंने एक बना कर और कल ही इसको मेरे जो बगीचे में जो apple bear का बगीचा उसमें लगाया था और एक दिन में ही इतनी सारी जो फल मक्यां इसके अंदर परवेश कर चुकी है साथियो इसका एक फाइदा ये भी है कि इसमें जो फलों को नुक्सान पहुंचाने वाली जो मक्यां हैं वो ही परवेश करेंगी इसमें मदू मक्खी और मित्र कीट इसके अंदर परवेश नहीं करेंगे साथियो इस तरह का जो ये फलमक्खी ट्रेप है जो मैंने इपाँच फलमक्खी ट्रेप ओनलाइन मंगवाए थे एक फलमक्खी ट्रेप तकरीबन 70 रुपी का पड़ा है एक एकड में लगभर तक 10 फलमक्खी ट्रेप काफी है या पिर पेड़ों के इसाथ से देखा जाए तो 50 पेड़ों पे एक फलमक्खी ट्रेप काफी है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद ठीक है